स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Geeta's corner HTET commerce में। आज हम करने वाले हैं HTET 2020 का जो पेपर था, जो 2 जनवरी 2021 को हुआ था, उसका Pedagogy सेक्शन। ठीक है, एक बार पूरा पेपर देख लेते हैं। Pedagogy 30 मार्क्स की आती है, इसके अंदर 15-15 मार्क्स की हिंदी और इंग्लिश, 10-10 मार्क्स में मैथ, रीजनिंग और हमारा हरियाणा जीके, और लास्ट के जो 60 क्वेश्चन है वो हमारे सब्जेक्ट से यानी कि कॉमर्स पोर्शन से आते हैं। तो एक बार पूरा पेपर देखेंगे। आज की वीडियो में हम Pedagogy सेक्शन को देखेंगे। करते हैं स्टार्ट। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not the type of psychological method of study of educational psychology. कि इसमें से कौन सा शिक्षा मनोविज्ञान में अध्ययन की मनोभौतिकी विधि नहीं है, कौन सी नहीं है ये देखनी है। तो कौन सी है पहले वो देख लेते हैं। देखिए थ्री मेथड्स होते हैं हमारे साइको फिजिकल मेथड के। फर्स्ट होता है the method of minimum minimal changes और मेथड्स ऑफ लिमिट्स, कि न्यूनतम परिवर्तन की विधि अथवा सीमा की विधि। ये मिनिमम ही आएगा, मिनिमल नहीं है ये। हाँ, the method of constant stimuli, स्थिर उद्दीपक की विधि, और थर्ड है द मेथड ऑफ एवरेज और मीन एरर या फिर मेथड ऑफ एडजस्टमेंट। ठीक है, औसत अथवा माध्य त्रुटि की विधि। तो जो सी विधि नहीं है वो है modifying the individual attitude, modifying the individual attitude. तीनों मेथड्स हमें ध्यान में रखने हैं, क्योंकि क्वेश्चन ये भी बन के आ सकता है कि बताइए इसमें से कौन सा मेथड है। ठीक है, ये साइकोफिजिकल मेथड कौन सा है एजुकेशनल फिलो ये साइकोलॉजी में। तो जो तीनों मेथड है वो ध्यान में रखने चाहिए। द method of minimum changes या method of limits, method of constant stimuli, the method of average और मीन एरर। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an English teacher taught their students that plural of cat is cats, plural of house is houses, plural of pen is pens. In this manner, student by mistake made plural of mouse as mouses. This is the example of which type of transfer of learning? This is the, this is the type of negative transfer. कि नेगेटिव ट्रांसफर हो रहा है ना यहाँ पे, पॉजिटिव ट्रांसफर नहीं है, जीरो ट्रांसफर नहीं है, वर्टिकल ट्रांसफर नहीं है। अपने टीचर को देख के बच्चे यहाँ पे गलतियाँ कर रहे हैं, माउस को माउसेज बोल रहे हैं, माउस का प्लूरल जो है वो माउसेज कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ नेगेटिव ट्रांसफर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following is not the type of positive transfer of learning. कि इसमें से पॉजिटिव ट्रांसफर का कौन सा मेथड नहीं है, क्या धनात्मक स्थानांतरण का प्रकार कौन सा नहीं है। ये नहीं है जीरो ट्रांसफर। क्यों नहीं है? क्योंकि देखिए लर्निंग जो है वो हमारी थ्री टाइप्स की होती है, transfer of learning three types की होती है, एक पॉजिटिव, एक नेगेटिव और एक जीरो। तो जीरो है जो हमारा पॉजिटिव ट्रांसफर का मेथड जो है वो नहीं है। अगर हमें सिर्फ इतना सा ही पता हो कि ट्रांसफर ऑफ लर्निंग कितने तरह की होती है, तो वहाँ से भी इस क्वेश्चन का आंसर फटाफट से निकाल सकते थे कि जीरो ट्रांसफर जो है वो पॉजिटिव ट्रांसफर नहीं है। ये पॉजिटिव ट्रांसफर होता क्या है? Positive transfer is the improvement of current knowledge through the gain of additional information. ठीक है, यानी कि एडिशनल इन्फॉर्मेशन, जो भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन होती है एडिशनल इन्फॉर्मेशन के थ्रू जो हमारी करंट नॉलेज है उसमें जब इंप्रूवमेंट होती है तो वो हो जाता है पॉजिटिव ट्रांसफ़र। ठीक है, तो पॉजिटिव ट्रांसफ़र के पार्ट जो है यानी कि टाइप्स जो है वो भी ध्यान में रखने हैं। लिटरल ट्रांसफ़र, पार्श्व स्थानांतरण, सिक्वेंटल ट्रांसफ़र, क्रमिक स्थानांतरण और हॉरिजॉन्टल ट्रांसफ़र यानी कि क्षैतिज स्थानांतरण, ये तीनों क्या है, पॉजिटिव ट्रांसफ़र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not the type of life styles. तो जो टाइप्स हैं वो ध्यान में रखने हैं। For the development of personality given by Elder, Elder ने जो डेवलपमेंट ऑफ पर्सनैलिटी के लाइफ स्टाइल्स बताए हैं उसमें से कौन सा प्रकार नहीं है, उसमें से लेजी टाइप जो है वो नहीं है। बाकी टाइप्स हैं कौन से कौन से, फर्स्ट है रूलिंग टाइप, सेकंड है गो गेटिंग टाइप, रूलिंग टाइप मतलब शासकीय टाइप, गो गेटिंग तिकड़मी टाइप, ठीक है, एस्केपिंग टाइप, एस्केपिंग टाइप को अवॉइडिंग टाइप भी बोलते हैं, और फोर्थ हमारा सोशल यूजफुल टाइप। अगर पढ़ना है, अच्छे से तैयारी करनी है तो थोड़ी सी मेहनत खुद भी करनी पड़ेगी। ये जो पार्ट हैं, टाइप्स हैं, वो सारे एक कॉपी में आप अपने नोट्स बना लीजिए, क्योंकि अगर जब HANDWRITTEN NOTES करते हैं तो याद अच्छे से रहता है। ठीक है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में लगे बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाए, क्योंकि मकसद सिर्फ एक यही है कि आपकी हेल्प करूं। फिफ्थ क्वेश्चन है Murray's thematic apperception test is related to which theory of personality. इनकी पर्सनालिटी की कौन सी थ्योरी से हमारा थेमेटिक एपरसेप्शन टेस्ट जो है वो जुड़ा हुआ है, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण ये जुड़ा हुआ है हमारा साइको एनालिटिकल थ्योरी से। ठीक है, साइको एनालिटिकल थ्योरी से थेमेटिक एपरसेप्शन टेस्ट जो है वो जुड़ा हुआ है। अब यहाँ एक क्वेश्चन यहीं से निकल सकता है कि थेमेटिक एपरसेप्शन टेस्ट जो है वो किसने दिया, डेवलपर कौन है, मुरे। ठीक है, क्वेश्चन में से ही क्वेश्चन जो है वो निकल के आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है who state, who stated that psychology is the positive science of conduct of living creatures. मनोविज्ञान जीवित जीव जंतुओं के बर्ताव का धनात्मक विज्ञान है, ये किसने कहा था, सर विलियम मैकडूगल ने। सर विलियम मैकडूगल, ये इसका आंसर हो जाएगा। सर विलियम मैकडूगल ने ये जो है अपनी दी है परिभाषा कि psychology is the positive science of conduct of living creatures. Next question है which of the following is not the characteristics of adolescence. किशोरावस्था की कौन सी विशेषता नहीं है। देखिए सभी को पता है कि किशोरावस्था में स्टेबिलिटी नहीं होती है और खासकर इमोशन में, ठीक है, यानी कि जो भी इमोशन है बच्चे की उसमें बिल्कुल भी स्टेबिलिटी नहीं होती है। हर एक इमोशन जो है एकदम से पीक पे और एकदम से डाउन चला जाता है। तो यहाँ पे इमोशनल स्टेबिलिटी जो है वो नहीं है किशोरावस्था की विशेषताएं। बाकी देखिए विरोधी मानसिक दशाएं यानी कि कॉन्ट्रास्टिंग मेंटल मूड्स, ये भी इसकी विशेषता होती है। एंग्जाइटी ऑफ वोकेशन या feeling of hero worship, hero worship तो बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि बच्चा जिसको हीरो मान लेना बस वही है उसके लिए सब कुछ, बाकी और कोई मैटर नहीं करता।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not the symptoms of good memory. Good memory का कौन सा सिम्टम नहीं है, कौन सा लक्षण नहीं है? एवरेज रिटेंशन। अगर रिटेंशन एवरेज होगी तो फिर वो गुड मेमोरी कैसे हुई? क्या गुड मेमोरी के सिम्टम्स कौन से कौन से हैं? रैपिडिटी, तीव्रता, एक्यूरेसी, शुद्धता, recall of right material at right time. अगर सही सामग्री सही समय पर याद आ जाए तो वो भी हमारी गुड मेमोरी के सिम्टम्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following which of the following is not the true characteristics of adolescence. देखिए अब फिर से एडोलसेंस की करेक्टरिस्टिक्स की बात कर दी कि कौन सी विशेषता नहीं है। Adolescence is a time of realism. Realism तो होता ही नहीं ना इसके अंदर, वास्तविकताओं का समय तो ये होता ही नहीं एडोलसेंस, ये सिर्फ कल्पनाओं का समय होता है। तो adolescence is a time of realism, ये इसकी विशेषता नहीं है। बाकी कौन सी कौन सी है? Adolescence is transitional stage between childhood and adulthood, ये बिल्कुल ठीक है, बाल्यावस्था और वयस्क अवस्था के बीच की परिवर्तित अवस्था है। और in in adolescence there is a vague individual status, एक अस्पष्ट व्यक्तिगत स्थिति होती है। Adolescence is the threshold of adulthood, ये वयस्क अवस्था की दहलीज होती है। ये तीनों विशेषताएं जो है होती हैं। Adolescence is a time of realism, ये इसकी विशेषता नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is objective determinants of attention. Attention के वस्तुनिष्ठ यानी कि बाह्य निर्धारक कौन से है, कौन सा है वो हमें छांटना है। यहाँ पे ये हो जाएगा ड्यूरेशन ऑफ स्टिमुलस यानी कि ड्यूरेशन ऑफ रिपीटेशन, इसको रिपीटेशन भी बोलते हैं, यानी कि उद्दीपन की अवधि या जो बार बार दोहराई जाए वो इसका ऑब्जेक्टिव डिटर्मिनेंट्स हो जाता है अटेंशन का। बाकी कौन से सब्जेक्टिव, इसको भी ध्यान में रखना है क्योंकि अगली बार सब्जेक्टिव पूछे जा सकते हैं, इंटरेस्ट, हैबिट और क्यूरियोसिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a type of personality given by Sprenger in values point of view. देखिए स्प्रेंजर ने पर्सनैलिटी के जो टाइप्स दिए ना वो सिक्स टाइप्स स्प्रेंजर ने बताए हैं। यहाँ इस क्वेश्चन में जो सा नहीं है वो है एथलेटिक। कौन से कौन से सिक्स हैं जो बताए हैं? फर्स्ट है थियोरेटिकल, सेकंड है इकोनॉमिक, थर्ड है एस्थेटिक, फोर्थ है सोशल, फिफ्थ है पॉलिटिकल और सिक्स है रिलीजियस। तो ये हमारे सिक्स पॉइंट हैं जो स्प्रेंजर ने बताए हैं पर्सनैलिटी के टाइप्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है according to the cognitive development theory of पियाजे the basic building block of knowledge is called. Basic building block of knowledge इसको क्या बोलते हैं? स्कीमा। स्कीमा इसको बोला जाता है according to the cognitive development theory of पियाजे। अब पियाजे ये भी पूछा जा सकता है कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी जो है वो डेवलपर कौन है उसके, तो पियाजे इसके डेवलपर हो जाएंगे। तो क्वेश्चन में से जितने भी क्वेश्चन निकलते हैं सारे क्वेश्चन पता होने चाहिए, क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में पढ़ के जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what are the basis of self concept. Self concept के बेसिस कौन से हैं? थर्ड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा वन एंड टू, यानी कि social roles and body image दोनों ही हमारे सेल्फ कॉन्सेप्ट के बेसिस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is indirect method of measurement of motives. Motives यानी कि प्रेरकों के मापन की प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष विधि कौन सी है? इनडायरेक्ट मेथड यहाँ पे छाटना है। ये फर्स्ट ही हो जाएगा सेंटेंस कंप्लीशन टेक्निक, ये इनडायरेक्ट मेथड है मेजरमेंट का। और ये जो बाकी जो है वो सारे डायरेक्ट मेथड बच गए हैं, questionnaires, checklist and interviews.
नेक्स्ट क्वेश्चन है sixteen fifteen question, which psychologist presented scientific description of individual differences in his book Heredity Genius. देखिए sir Francis Galton, sir Francis Galton की बुक भी पूछी जा सकती है कि सर फ्रांसिस गैल्टन ने कौन सी बुक लिखी, हेरिडिटी जीनियस या हेरिडिटी जीनियस बुक जो है वो किसने लिखी, सर फ्रांसिस गैल्टन ने लिखी। और इसमें इन्होंने क्या जो है किसके बारे में बताया है, क्या प्रेजेंट किया है, साइंटिफिक डिस्क्रिप्शन इन्होंने पेश किया इंडिविजुअल डिफरेंसेस की अपनी पुस्तक हेरिडिटी जीनियस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the approximate weight of the brain up to sixteen year age. ये बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, 1200 ग्राम से लेके 1400 ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the subordinate law of learning given by Thorndike. ठीक है, Pedagogy में सबसे मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन इसको बोल सकते हैं थॉर्नडाइक सर का, कि इनका जो ये जो इनके लॉ है, थ्री इनके बेसिक लॉ है, मुख्य नियम जिसको बोलते हैं, law of readiness, law of exercise and law of effect. तो सबऑर्डिनेट लॉ है जो उसमें ये बच जाता है लॉ ऑफ मेंटल सेट, यानी कि तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम, ये तीनों नियम इनके मुख्य नियम हैं। इसके अलावा जो भी नियम बच जाएंगे वो इनके गौण या सहायक नियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है eighteen question, a statement of knowledge और skills that student should master after instruction is known as. उन ज्ञान और कौशलों का कथन जिन्हें विद्यार्थी को अनुदेशन के बाद सीख जाना चाहिए उसे क्या कहते हैं, अनुदेशनात्मक उद्देश्य, एन इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्ट जिसे कहते हैं। एन इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, यानी कि वो ज्ञान और कौशल जिसे विद्यार्थी को इंस्ट्रक्शन के बाद सीख जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not the true characteristics of development. Development की विशेषता क्या नहीं है कि डेवलपमेंट पैटर्न्स आर अनप्रेडिक्टेबल, विकासात्मक पैटर्न अपूर्वानुमान, यानी कि किस तरह से डेवलपमेंट होगा ये इसको हम पूर्वानुमान नहीं लगा सकते, तो ये गलत हो जाएगी करैक्टरिस्टिक्स। बाकी सारी इसकी करैक्टरिस्टिक्स सही हैं। डेवलपमेंट इन्वॉल्व्स चेंजेस, डेवलपमेंट के बाद चेंजेस तो आते ही हैं। Early development is more critical than later development, starting के डेवलपमेंट ही ज़्यादा जो है वो महत्वपूर्ण होती है, क्रिटिकल होती है। There are individual differences in development, और डेवलपमेंट में भी हर एक बंदे में जो डेवलपमेंट है वो अलग अलग तरीके से होती है। ये तीनों इसकी विशेषता जो सही है, सही कौन सी नहीं है कि ये अनप्रेडिक्टेबल है, इसको पूर्वानुमान नहीं लगाया जा सकता। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not the element of creativity as given by Guilford. Guilford ने जो ये दिए हैं एलिमेंट ऑफ क्रिएटिविटी के, कब दिए, 1975 में दिए। कौन सा नहीं है, ये है इंक्यूबेशन नहीं है। अब कौन कौन से हैं क्वेश्चन में ये भी तो आ सकता है ना कि गिलफोर्ड ने क्रिएटिविटी के एलिमेंट जो दिए हैं उसमें से कौन सा है। तो ये जो वन टू थ्री फोर जो मैंने यहाँ लिख रखे हैं, थ्री तो हमारे ऑप्शंस में ये गिवन है, फोर्थ मैंने लिख दिया है, तो ये चारों ही हमें याद रखने हैं क्योंकि चारों में से कोई भी ऑप्शन में मिल सकेगा और वहाँ पे टिक करना पड़ेगा। फर्स्ट है फ्लुएंसी, प्रवाहिता, सेकंड है फ्लेक्सिबिलिटी, लचीलापन, थर्ड है ओरिजिनलिटी, मौलिकता, और फोर्थ है प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन यानी कि इसकी समस्या की पहचान। ये चार क्या है एलिमेंट ऑफ क्रिएटिविटी हैं जो कि गिलफोर्ड ने दिए 1975 में। नेक्स्ट क्वेश्चन भी यहाँ मैंने डिटेल में लिख दिया है, थोड़ा टाइम की कमी थी इसलिए मैंने पेपर में ही लिख दिया, तो आप अपने जो नोट्स तैयार करेंगे उसमें आप इसको अच्छे से लिख सकते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या है, which of the following orientation falls under the post conventional level of moral development theory propounded by Kohlberg. देखिए क्वेश्चन में से ही तीन क्वेश्चन निकल के आ रहे हैं। फर्स्ट कि मोरल डेवलपमेंट थ्योरी किसने दी, कोहलबर्ग ने दी। सेकंड, कोहलबर्ग ने कौन सी थ्योरी दी, मोरल डेवलपमेंट थ्योरी दी। और जो ये थ्योरी दी उसके कितने लेवल हैं, ठीक है, एक लेवल की बात यहाँ पे की गई है पोस्ट कन्वेंशनल लेवल। टोटल हमारे थ्री लेवल हो जाएंगे मोरल डेवलपमेंट थ्योरी के। फर्स्ट है प्री कन्वेंशनल, सेकंड है कन्वेंशनल और थर्ड है पोस्ट कन्वेंशनल। और हर थ्योरी की ही दो क्या है सब सब स्टेजेस भी हैं, दो इसकी, दो प्री कन्वेंशनल की, दो कन्वेंशनल की और दो पोस्ट कन्वेंशनल की। तो यहाँ पे पूछा गया है क्वेश्चन में कि पोस्ट कन्वेंशनल लेवल के अंडर जो है वो कौन सी थ्योरी आती है, कौन सा जो आता है ओरिएंटेशन वो कौन सा आता है। तो यहाँ जो चार ऑप्शन दिए गए थे इसमें जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है ये हमारा पोस्ट कन्वेंशनल में आता है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट। सेकंड कौन सा हो जाएगा जो पोस्ट कन्वेंशनल में आता है, क्योंकि अभी बताया ना कि जो तीनों ही जो इसके लेवल हैं पोस्ट कन्वेंशनल में भी इसके दो सब स्टेजेस हैं, प्री कन्वेंशनल में भी दो सब स्टेजेस हैं और हमारी कन्वेंशनल में भी। तो पोस्ट कन्वेंशनल की छाटनी थी, उसमें फर्स्ट तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट दे रखी है, सेकंड है हमारी यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल ओरिएंटेशन, ठीक है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट दे रखी है, यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल ओरिएंटेशन अगली बार ये पूछी जा सकती है, अब की बार ये पूछी, अगली बार ये पूछी जा सकती है। जो हमारा फर्स्ट ऑप्शन है पनिशमेंट एंड ओबिडेंस, ये हमारी प्री कन्वेंशनल इसमें आ जाएगा, प्री कन्वेंशनल लेवल में आ जाएगा। सेकंड आ जाएगा इंस्ट्रूमेंटल ओरिएंटेशन, ठीक है, और जो कन्वेंशनल है उसमें क्या आ जाएगा, गुड बॉय या नाइस गर्ल और लॉ एंड सोशल ऑर्डर। तो ये सारा याद रखना पड़ेगा कि जो मोरल डेवलपमेंट थ्योरी है किसने दी, किसने प्रपाउंड करी है, कोहलबर्ग ने की है। तीन इसके अंदर लेवल है, प्री कन्वेंशनल, कन्वेंशनल और पोस्ट कन्वेंशनल, और हर लेवल की टू टू सब स्टेजेस हैं, यहाँ पे सब स्टेजेस जो है सारी लिख दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is direct method of adjustment. Adjustment का डायरेक्ट मेथड कौन सा है, विड्रॉल एंड सबमिसिवनेस, प्रत्याहार तथा आज्ञाकारिता, ये डायरेक्ट मेथड है एडजस्टमेंट का। तो ये जो बाकी बच गए वो सारे इनडायरेक्ट मेथड आ जाएंगे। रिप्रेशन यानी कि दमन, रिग्रेशन प्रतिगमन और रेशनलाइजेशन यानी कि युक्तिकरण। नेक्स्ट फिर से डेफिनेशन पूछ ली गई है, knowledge is constructed by transforming, organising and reorganising previous knowledge, ठीक है, यानी कि पूर्व ज्ञान के रूपांतरण, संगठन और पुनर्संगठन के द्वारा ही ज्ञान की रचना की जाती है। यह निम्नलिखित में से किसके दृष्टिकोण की सर्वोत्तम व्याख्या है? This best explains the idea of which of the following. ये फिर पियाजे सर कहा जाएगा। पियाजे सर ने कहा है ये कि भाई knowledge is constructed by transforming, organising and reorganising previous knowledge, पियाजे। ऑप्शन ए पे हम नेक्स्ट क्वेश्चन को भी यहाँ डिटेल में लिख दिया गया है क्योंकि क्वेश्चन बनता ही बनता है यहाँ से।
क्लिक कर देंगे।
Which of the fifth stage of personality development according to Erikson, यानी कि क्वेश्चन एक तो यहीं से बना कि पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की थ्योरी जो किसने दी, एरिक्सन ने दी है। और एरिक्सन ने जो, वैसे तो बहुत सारे राइटर्स ने दी है, एरिक्सन जो ने जो दी है ना पर्सन पर्सनालिटी डेवलपमेंट की थ्योरी, इसमें जो स्टेजेस हैं वो हमारी टोटल एट स्टेजेस हैं। यहाँ पे फाइव फिफ्थ स्टेज कौन सी है ये क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है। तो एक बार सारी ही स्टेजेस देखते हैं। फर्स्ट स्टेज है हमारी इन्फेंसी की, ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट की। सेकंड है early childhood, autonomy versus shame and doubt. Third है pre school, initiative versus guilt. Fourth stage है हमारी स्कूल स्टेज, जब बच्चा स्कूल में जाता है, इंडस्ट्री वर्सेस इन्फेरियरिटी। फिफ्थ है एडोलसेंस की, फिफ्थ स्टेज ही यहाँ पे पूछी गई है, किशोरावस्था की स्टेज यहाँ पे पूछी गई है, आइडेंटिटी वर्सेस रोल कंफ्यूजन की। सिक्स्थ है यंग एडल्टहुड की, इंटीमेसी वर्सेस आइसोलेशन। सेवन्थ है मिडल एडल्टहुड की, जन जनरलिटी वर्सेस स्टेगनेशन। और एट्थ है हमारी मैच्योरिटी की, इंटीग्रेटेड वर्सेस डिस्पेयर की। ये टोटल हमारी एट स्टेजेस हैं। आप वीडियो रोक के ये सारी स्टेजेस अपने नोट्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट है how many cards are used in Rorschach ink blot test. ये क्वेश्चन बहुत बार आया है Pedagogy सेक्शन में, कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो रोरशा ने स्याही धब्बा परीक्षण दिया है इसमें उसने टोटल कितने कार्ड यूज़ करे हैं। देखिए सबसे पहली बात कि ये क्या है, ये एक प्रोजेक्टिव साइकोलॉजिकल टेस्ट है। इसमें इन्होंने टेन कार्ड जो यूज़ किए हैं, फाइव कार्ड्स ब्लैक एंड वाइट है और फाइव कार्ड्स वो कलरफुल कार्ड्स हैं, ठीक है, जिसको दिखा के बंदे की पर्सनालिटी के बारे में पता लगाया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट जो टेस्ट है ये projective psychological test. Next question है which of the following is not the Freud's psychosexual stage, यानी कि फ्रायड ने जो साइकोसेक्सुअल स्टेज बताई है उसमें से कौन सा कौन सी स्टेज जो है वो नहीं है। ये ऑटोनॉमी स्टेज जो है नहीं है। कौन सी कौन सी है? फर्स्ट है हमारी ओरल स्टेज, सेकंड है एनल स्टेज, थर्ड है फैलिक स्टेज, फोर्थ है लेटेंट स्टेज और फिफ्थ है जेनिटल स्टेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is IQ range of moderate mental retarded children. मध्यम मानसिक मंदता बालकों का बुद्धि लब्धि सार क्या है, यानी कि मानसिक मंदता जिन बच्चों में होती है उसमें से जो मीडियम से बच्चे हैं ना उनके लिए रेंज पूछी गई है थर्टी सिक्स से लेके फिफ्टी वन, थर्टी सिक्स से लेके फिफ्टी वन, ऑप्शन बी पे हम टिक कर देंगे। हाँ, ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन है which of the following concept is not related with Bandura's social learning theory. तो एक क्वेश्चन तो यहीं से बना कि सोशल लर्निंग थ्योरी जो है वो कौन है इसके प्रोपाउंडर, बेंडूरा सर। तो इनकी जो कॉन्सेप्ट है उसमें से क्या रिलेटेड नहीं है वो है अडेप्टेशन। तो रिलेटेड कौन से कौन से हैं, फर्स्ट है ऑब्जर्वेशन लर्निंग, सेकंड आ जाएगा मॉडलिंग, थर्ड है imitation, fourth attitudes and fifth emotional reactions. ये पांच जो है ये रिलेट करते हैं, जो अडेप्टेशन है वो रिलेट नहीं करता है social learning theory given by Bandura sir. Twenty nine question है which of the following is not the characteristics of introverted thinking type personality as given by Jung. यानी कि जंग ने जो इंट्रोवर्टेड थिंकिंग यानी कि प्रदत्त अंतर्मुखी चिंतन का जो प्रकार बताया है, व्यक्तित्व के जो प्रकार बताए हैं उसमें कौन सी विशेषता नहीं है? ऑप्टिमिस्टिक नहीं है, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, सेल्फ सेंटर्ड, यानी कि अपने आप पे सेंटर्ड है, absorbed in his own intellectual pursuits and support theory with fact, तथ्यों के आधार पर सिद्धांतों का साथ देने वाला, अपने स्वयं के बौद्धिक कामकाज में मगन और आत्मकेंद्रित। यहाँ से क्या दिख रहा है कि बंदा क्या है, एक्सट्रोवर्ट नहीं है, यानी कि अब आत्मकेंद्रित है, उसे बस अपने से मतलब है। तो ये ऑप्टिमिस्टिक तो वो इस तरह से नहीं हो सकता ना, तो ऑप्टिमिस्टिक इसकी करैक्टरिस्टिक्स हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 30 question, what is the ranking ratio given by Sheldon for predominant endomorph person according to psyche. तो ये जो रैंकिंग रेशियो दी है शेल्डन ने, ये देखिए तीन तरह के रेशियो बताए हैं इन्होंने। कौन सी बुक में बताए, 1954 में अपनी बुक में इन्होंने बताई तीन तरह के टाइप। फर्स्ट है प्योर एंडोमोर्फ, जो कि यहाँ क्वेश्चन में पूछा गया है प्रीडोमिनेंट एंडोमोर्फ करके, और सेकंड है हमारा प्योर मेसोमोर्फ, और थर्ड है प्योर एक्टोमोर्फ। तो यहाँ पे जो रैंकिंग रेशियो वो आ जाएगा 711 का, ठीक है। अब, अब एक क्वेश्चन में, एक पेपर में ये पूछा है तो अगले पेपर में फिर ये भी तो पूछे जा सकते हैं ना, तो प्योर मेसोमोर्फ और प्योर एक्टोमोर्फ भी पूछा जा सकता है। इसका रैंकिंग रेशियो भी आप याद रखेंगे 171, प्योर एक्टोमोर्फ का 117। ये थे आज के साइकोलॉजी के क्वेश्चन। अगली वीडियो में हम मिलेंगे हिंदी और इंग्लिश पोर्शन के साथ। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही, तब तक के लिए बाय बाय।